धनेवाद येसु धनेवाद येसु धनेवाद खुदा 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 दारे फिपड़ाएं आतर और सामान करते हैं क्या कि आप पे एक और नई दीन में हमें जगाएं हमारे आखों को खोले हैं एक और नई दीन में हमारे परिवारों को भी एक एक मशी भायविन उनकी पूरी भेमनी को भी लेकर आएं हाँ प्रभुजी आज के दीन के लिए आप आपको धनेफाद करते हैं, आपकी सूती करते हैं, आपकी महिवां, प्राशांशा करते हैं, धारीब करते हैं, बढाई करते हैं और प्रभू, आपसे प्रातना करते हैं, बीति करते हैं, दुआ करते हैं, याचना करते हैं, कि आपे जैसे बीतिवी दिल और रात्री के हर एक पल, घड़ी, समय, वक्त हमें सभाले, अपने आँखों के पुतली कि नाई, हमारे परिवारों का भी ख्याल रखे वे शेही प्रभू, आने मले दिन और रातरी के हर एक पल, घड़ी, समय, वक्त हमें सभाले, हमारे परिवारों का भी देखमान कीजे, ख्याल रखे, देखरे कीजाए. प्रबु आपके सुती हो कि आज का दिन हावे मीला है. और प्रबु सी हम आशा करते है कि आज के दिन के साथ आज की रात्री भी आप हमें देंगे हमारे जीवन में छोड़ेगे सुर्गे भिता होने दे प्रबु जैसे हमारी आसा आप से हैं, वेशे हैं, आपकी करूडा भी हमारे उपर हो, हाँ मेरे प्रियों, प्रभू के उपर भरोशा रखिये, घवराये मत, प्रभू सब कुछ ठीकरेगा, और आपके जीवन में अच्छे वक्त, अच्छे समय, घड़ी, बल को जोड़ेगा, अपने मुहों को खोलिए मेरे प्रियों, अपने वाजों को उठाएगे, और आज के दीन के लिए प्रभू को धन्यवा देजे, जब आप पे, आज के दीन के लिए प्रभू को धन्यवा देगे, तो प्रभू आज के दीन के साथ, आज की रात्री भी आपको देगा, और आने हललेलुया आपको ले चलेगा हललेलुया प्रभु की स्थोधियों फर्मस्वगतर extending हाँ, मरी फ्रियों प्रभु और दिशोधियों और रात्री आपके जीवन में चोड़ेगा सुदर समय, वक्त, ग़ड़ी, पल आपके जीवन में चोड़ेगा आपको देखा मेरे प्रियो प्रभु की स्थोती कीजिए प्रभु की महिमा कीजिए उसकी तहरीव कीजिए बढ़ा कीजिए चुपे मात रहिए अपने मुहों को खोलिए अपने वाजों को उठाइए और प्रभु के पवित रसी हासन की और देखे कर प्रभु की स्थोती जब आप ऐशा करेंगे तो मैं आपको बाता आदू मेरे प्रियों कि आज के हर एक बाल घड़ी समय वक्त से बेहतरीन होगा हलेलुया आसीस मैं होगा साफालता भरकत बड़ोतरी मैं होगा उन्ती मैं होगा हलेलुया प्रभु की इसतो दियो पर मैं सुरकत धन्यवाद हो आगे मेरे प्रियों प्रभु के जीवित बचन को देखेंगे आगे हम देखेंगे कि आज की सुबा में प्रभु अपने बचन के द्वारा हमें क्या सीखाता है हम जो वचन देखने वाले हैं वो वचन है लेविवस्ता की पुष्टक और नहीं सद है कि उसका 33 और 34 पद ध्याद से सुनिए मेरे द्रियो इसमें क्या लिखा है इसमें लिखा है यदि कोई पर्देशी तुम्हारे देश में तुम्हारे संग रहे तो उसको दुख ना देना जो पर्देशी तुम्हारे संग रहे और तुम्हारे लिए देशी के स्वान हलिलुया प्रभु किस्तो दियो परमिस्वर का तजबाद हो देखिए मरे प्रियो प्रभु क्या कहता है अगर कोई परदेशी आपके देश में आता है आपके गाउं में आपके गली मुहाला में रहता है तो उसको आपे दुख अबाते दीजिए किसी प्रगर के दवाव उसके उपर मत डालिए अन्देर मत कीजिए परदेशी जानकर उनको दग मत कीजिए तब आप मत कीजिए प्रभू क्या कहता है ओ परदेशी तुम्हारे लिए देशी के शावानों और जैसे तुम अपनों से फ्रेम करते हो वैशे उनसे भी फ्रेम करना हललुया प्रभू की श्तुदियों क्या लिक है अपने ही शावान उनसे भी प्रेम रखना हललुया प्रभू की श्तुदियों पर मैं जोर कर धन्यवाद हो धन्यबाद यशु जो प्रपु कहता है अगर आप उखरेंगे प्रपु के इक्षा में चलेंगे प्रपु की ओर से बहुत दैद की जीवन और आसी से खोसिया नहीं हर्ष उपांगे आणनत पाएके हर प्रकार की आसी से पाएके आपकी एक चला शबनों का अपना शबना पनुरत पूरा होगा किसी भी बात की कमी घटी आपकी जीवन में नहीं रहेगा हलिलूया प्रभु की अस्तूति हो परमेशुरकत धनेपाद हो धनेपाद ये शूप आपकी अस्तूति हो प्रभुजी आपकी महिमा हो तरीप हो प्रभुजी बढ़ाए हो आपका आदरों शबनों शेयता मदद काइड कर दीजै सभाने ही प्रभू बीतिवे रातों में आप सभाने प्रभू जिहां पूरे रात हम सब प्रभू अपने वीचोने में नीज चित सोबाने हैं प्रभू लागो लागो गोटी-गोटी आपको दहने पा देते हैं आपकी इस दूदी करते हैं प्रभू पूरे राद समाने के लिए और आज की से अडन में दीन में लाने के लिए आपको धनेबा देते हैं आपके इस दूधी महिमा प्राशांशा करते दरिप करते सहता मदद गाइड करते प्रभुषभार ये देखवाल कीजे रखच रखवाले कीजे अपके स्थूधी महिवा प्रसांसा करते तेरिक करते, बढ़ाय करते अपका आद रोशाभान करते होने दे प्रभू आज के हरे पल गड़ी समय भकताप हमारे निकट रही है हमेशा भाले हमारे परिवारों का भी ख्याल रखे प्रभु हमारे कामों को गारियों को शफल कर दीजे प्रभु रोजी रुटी में आसीज दीजे प्रभुजी प्रभुजी इस प्राधना को चितने मजीब है बेन बच्चे नावस्वान पड़े भुजुर्ग सुन रहे हैं बहुत है से प्रभु उनको फ्लेज कीजे बर्गर से सफालता से सुक्षा दिया ना दिखोजे नई अर्श उमक से भार दीजे परिवार में शात्ती दीजे प्रभुजी कले इसको दूर करतीजे प्रभु सहता कीजे भारभीता परमेश्व धने बादेते हैं आपकी अस्तूती करते हैं माईमा प्रशाशा करते हैं शाहता अगर प्रभुजी कमेंट के बादे हमसे जो लोग हाँ प्रभु कमेंट के बादे हमसे जो लोग अपनी प्राधरा निवेदत प्राधरा वीशे हमें दिये हैं उनके दिये हुए एक एक प्राधरा निवेदर प्राधरा पीसे आपके हसूरी में हम रखते हैं प्रभु जी सबों के भेजे हुए प्राधरा निवेदर प्राधरा पीसे के उपर आप दिरिश्टी कीजिए और उसका उत्तर सबों को हाँ आपी में दीजिए ताकि सब में खुशियों से भर्ज है और आपके स्थूती करें आपके महिमा करें प्रभु धन्यवाद करते है प्रभु आज के दिन में इस भाई को इस बादवा चलो जवान को जिस चीज की जिस भाद की भली बस्तों की जरूरत आप इनके जरूरतों को पूरा कीजे प्रभु सहता कर मदद कर प्रभु धन्यवाद करते है आपके स्थूती करते है प्रभु शवाली देखवाल कीजे प्रभु धन्यवाद करते है आपके स्थूती हो प्रभु आपकी महिमा हो आपके तैरीफ को प्रभुजी आपके बढ़ायों शायता और मदद करते हैं प्रभु प्रभु तु अनुकरा कर दाया कर किरपा कर खोता दरिपा देते हैं प्रभु आज की सुबा में ये भाई ये बेहने वाचनोच्वान बड़े बुजुरक अपने लिए या दूसरों के लिए जो कुछ भी मांगे हैं आप इनके बागो को पुरागी से बहुत दीजे डेहर दीजे अधिन दीजे प्रभुजी धरिपा देते हैं आपके सुद्धी करते हैं प्रभु सारा आतर महिमा और सामान आपको मिले प्रभुजी प्राथना प्रभुजी अपके उधार करता नामों में मागते हैं प्रभु आमीन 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 लोर्ड जीसस आमीन हालेलुया प्रेज दो लोर्ड मेरे प्रियों हरोज देली प्रति दीद सुबह चार बजे और साम चार बजे प्राथना को रिसीब कीजे और प्राथना को शेर्वी कीजिए ऐसा करने से प्रभु की अनुगरा और पहिमा आपके उपर बढ़ी रहेगी तो मेरे प्रियों आज सब चार बजी के प्राथना में जरूर सामिलोगे आज इन सावे चर्वाजी के प्राथरां को जरूरी सिप कीजे और प्राथरां को शेर भी करना प्रभू आपको प्लेश करें गोड़ प्लेश हूँ, प्रेश दो लोड़ आप सबको प्रभू के पीठें और मदूर नाप में जय मसी